जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज की वीडियो में हमारे पास है यूपी बोर्ड Class 12th के 2024 के भौतिक विज्ञान का पेपर। और आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि इस बोर्ड पेपर में किस तरह से क्वेश्चंस आए थे और आपको उनका आंसर किस तरह से देना था। सबसे पहले हम आएंगे बहुविकल्पीय प्रश्न पर। इनको हम बोलते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन या फिर बहुविकल्पीय प्रश्न। और ये प्रश्न क्या है, पहला प्रश्न है हमारा, किसी भौतिक राशि के मात्रक वोल्ट मीटर तथा न्यूटन प्रति कूलाम दोनों ही हैं भौतिक राशि है। यानी कि किस भौतिक राशि का मात्रक वोल्ट प्रति मीटर है और न्यूटन प्रति कूलाम दोनों ही किसका मात्रक है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक वोल्ट प्रति मीटर भी होता है और न्यूटन प्रति कूलाम भी होता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका एकदम सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम बढ़ेंगे, दूसरा क्वेश्चन यह है हमारा, किसी शुद्ध प्रतिरोधक प्रत्यावर्ती परिपथ में विभव एवं धारा में कलांतर होता है। कलांतर कितना होता है? राइट आंसर है पाई बाई टू होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, पीएन डायोड के पी सिरे को पृथ्वी से जोड़ दिया गया है। डायोड के एन सिरे पर माइनस दो दशमलव दो वोल्ट का विभव लगाने पर डायोड में क्या होगा? यानी कि पीएन संधि डायोड है, उसके पी सिरे को पृथ्वी से जोड़ दिया गया है और बोला जा रहा है डायोड के एन सिरे पर माइनस दो पॉइंट दो वोल्ट का अगर हम विभव लगाएं तो डायोड में क्या होगा? तो डायोड में इलेक्ट्रॉन का चालन होने होने लगेगा। क्या होगा? चालन होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर एक आपका सही है। अगला क्वेश्चन हम बढ़ेंगे। अगला है हमारा, एम वन एवं एम टू द्रव्यमान के दो नाभिक संलयन करके एम द्रव्यमान का एक नाभिक बनाते हैं। इस प्रक्रिया में ऊर्जा भी उत्सर्जित होती है। इस संदर्भ में सही संबंध होगा, यानी कि एम वन और एम टू मिलकर एम बना रहे हैं, तो इनमें कौन सा ऑप्शन आपका सही है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री आपका सही है, M one plus M two is less than M. ठीक है, ये आपका क्या होगा, या M is greater than M one plus M two, ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, फोटॉन के गतिज द्रव्यमान का सूत्र है। तो फोटॉन के गतिज द्रव्यमान का सूत्र है एच अपॉन सी लैम्डा। और चार वाला क्वेश्चन है हमारा इसी प्रकार, एक खोखले धात्विक गोले पर 10 कूलाम आवेश है, गोले की त्रिज्या 5 सेंटीमीटर है, धातु के गोले के भीतर वैद्युत क्षेत्र होगा, वैद्युत क्षेत्र होगा शून्य होगा। क्या होगा? शून्य होगा। ठीक है, चलिए आगे हम बढ़ते हैं। ये हमारे पहले पांच क्वेश्चन हो गए, छः, हाँ छः क्वेश्चन है टोटल, एफ है तो छः क्वेश्चन तक हमारे हो गए और हमने इनके आंसर देखे कि इनके आंसर क्या होंगे। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, वाहनों के पश्चदर्शी दर्पण में प्रयुक्त होने वाले दर्पण का नाम है। यानी कि वाहनों में पीछे देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग होता है? राइट आंसर है आपका उत्तल दर्पण का प्रयोग होता है। अवतल दर्पण का प्रयोग नाई करता है क्योंकि उसको चीज़ों को बड़ा करने करके देखना होता है, पास की चीज़ों को और बड़ा देखना होता है। और वाहन में पीछे ज़्यादा से ज़्यादा देखना होता है, यानी कि बड़ी चीज़ों को भी छोटा करके ज़्यादा से ज़्यादा देखना होता है, इसीलिए वहाँ पर उत्तल दर्पण का प्रयोग होता है। खा वाला क्वेश्चन है, किसी प्रकाश संवेदी सतह के सतह के कार्यफलन का अर्थ समझाइए। इसी प्रकार गा वाला है, नाभिक के आकार तथा द्रव्यमान संख्या के बीच संबंध स्थापित कीजिए। फिर किलोवाट घंटा किस राशि का मात्रक है, एक किलोवाट घंटा में कितने जूल होते हैं। किसी आवेशित क्षण के निकट एक अनावेशित क्षण रख दिया जाता है, आवेशित क्षण के विभव पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। सीधे धारावाही चालक के चालक तार के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं को प्रदर्शित कीजिए। सभी क्वेश्चन एक नंबर के हैं, यानी जो भी पूछा गया है सिंपल वन लाइनर क्वेश्चन है, वन लाइनर में आपको इसका आंसर दे देना है। इसके बाद आगे हम बढ़ेंगे। आगे हमारा तीसरा क्वेश्चन है, धारा मापी की सुग्राहिता को परिभाषित कीजिए। हम इसमें वृद्धि कर कैसे कर सकते हैं, यानी कि धारा मापी की सुग्राहिता में वृद्धि हम कैसे कर सकते हैं। प्रत्यावर्ती परिपथों में शक्ति गुणांक एवं वाटहीन धारा के अर्थ समझाइए। किसी वैद्युत चुंबकीय तरंग में वैद्युत क्षेत्र आपको दिया गया है, ई वाई बराबर आपका ई वाई का मान दिया गया है। तरंग के तरंग दैर्ध्य का मान चुंबकीय क्षेत्र का समीकरण आपको प्राप्त करना है, ठीक है। तरंग का आपको तरंग दैर्ध्य बना बताना है और चुंबकीय समीकरण क्या होगा ये आपको बताना है। इसमें आगे बढ़ेंगे, प्रतिचुंबकीय और अनुचुंबकीय पदार्थों में अंतर बताना है, यानी कि कौन से पदार्थ प्रतिचुंबकीय होते हैं, कौन से पदार्थ अनुचुंबकीय होते हैं। फिर क्या होगा, विस्थापन धारा की आवश्यकता पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। दस दशमलव दस की पावर माइनस दस मीटर तरंग दैर्ध्य की एक्स किरणों, पचपन मीटर तरंग दैर्ध्य की रेडियो तरंग एवं छह हजार एंगस्ट्राम तरंग की प्रकाश तरंगों के लिए कौन सी भौतिक राशि समान होगी। ठीक है, आपको ये एकदम छोटा सा क्वेश्चन है, तीन नंबर का है, कंफ्यूज नहीं होना है। पहले आपको डेढ़ नंबर में क्या बताएंगे इसको बताएंगे, यानी ये एक अलग क्वेश्चन है, और फुल स्टॉप के बाद आपका ये वाला यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये अलग क्वेश्चन है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, समस्थानिक, संभानिक, संभारिक एवं समन्यूट्रॉनिक नाभिकों में अंतर स्पष्ट कीजिए, तीन नंबर का है, यानी कि दो दो अंतर आपको तीनों में बताने हैं। फिर वैद्युत द्विध्रुव तथा वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण के अर्थ समझाइए। किसी वैद्युत द्विध्रुव में प्लस बीस माइक्रोकूलाम माइनस बीस माइक्रोकूलाम के आवेश एक सेंटीमीटर की दूरी पर विभेदित हैं। द्विध्रुव के ध्रुव से एक मीटर दूर दूर किसी अक्षीय बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी सेल के विद्युत वाहक बल एवं टर्मिनल विभवांतर में अंतर स्पष्ट कीजिए। फिर ये हमारा एक थ्योरिकल क्वेश्चन हो गया। इसके बाद हमारा न्यूमेरिकल क्वेश्चन है कि दो वोल्ट विद्युत वाहक बल की सेल तीन दशमलव नौ ओम के बाह्य प्रतिरोध से जुड़ी है। परिपथ में प्रवाहित धारा पॉइंट पाँच एम्पियर है। सेल का आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। ठीक है, ये आपका हो गया घा वाला क्वेश्चन हो गया। इसके बाद अंगा वाला क्वेश्चन देखते हैं। दो पतले उत्तल लेंस परस्पर संपर्क में रखे हैं, इस संयोजन की फोकस दूरी का सूत्र प्राप्त कीजिए। यदि संयोजन का एक दूस यदि संयोजन का एक लेंस दूसरे के समान फोकस दूरी के अवतल लेंस से प्रतिस्थापित कर दिया जाए तब संयोजन का व्यवहार कैसा होगा, ये आपको इसमें बताना है। अगले क्वेश्चन पर हम बढ़ेंगे। हमारा अगला पांचवा क्वेश्चन है, तरंगों के बीच व्यतिकरण प्राप्त करने की दशाएं लिखिए। कला संबंध स्रोत किसे कहते हैं, ये आपको बताना है। दो चीज़ें बतानी है, यानी कि डेढ़ डेढ़ नंबर का आपका दोनों क्वेश्चन ये हो जाएगा। किसी बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में आ, क्या हो रहा है क्वेश्चन में, किसी बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा का सूत्र लिखिए। स्थितिज ऊर्जा के अधिकतम और न्यूनतम मान क्या होंगे, ये भी आपको बताना है। आगे बढ़ेंगे, प्रकाश के ध्रुवण से क्या तात्पर्य है, अध्रुवित और समतल ध्रुवित प्रकाश को कैसे प्रदर्शित करते हैं, ध्रुवण प्रकाश तरंगों के किस प्रकृति की पुष्टि करता है। ठीक है, ध्रुवण जो है प्रकाश तरंग के किसकी पुष्टि करता है, किस प्रकृति की पुष्टि करता है या किस विशेषता की पुष्टि करता है, ये आपको बताना है। या आप ध्रुवण नहीं पढ़े हैं आपने, मतलब ध्रुवण आपने नहीं पढ़ा है, तो ठोस के ऊर्जा बैंड आरेख द्वारा चालक, अर्धचालक एवं कुचालक में अंतर दर्शाना है। ऊर्जा बैंड आपको बनाना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको अंतर बताना है। घा वाला क्वेश्चन पढ़ेंगे पांचवें का, तो दिए गए परिपथ में प्रवाहित धारा का मान ज्ञात कीजिए, यानी कि ये आपको एक परिपथ दिया है, इसमें आपको प्रवाहित धारा का मान ज्ञात करना है। प्रतिरोध एवं संधारित्र के सिरों पर विभवांतर के बीजगणितीय योग की परिपथ में लगाए गए वोल्टता वोल्टता से तुलना कीजिए। यानी कि वोल्टता इसमें अलग चीज़ दी गई है, वोल्टता से तुलना करना है किसका, विभवांतर के बीजगणितीय योग का। इनमें अंतर क्यों प्राप्त होता है ये भी आपको बताना है, क्योंकि बीजगणितीय योग करेंगे अगर आप विभवांतर का तो वो अलग आएगा, वोल्टता इसकी अलग आएगी, तो दोनों में क्या अंतर है वो भी आपको बताना है। पांचवें का पांचवा क्वेश्चन है, बोर के परमाणु मॉडल या बोर के परमाणु प्रारूप की संकल्पनाएं लिखिए, यानी बोर का आपको परमाणु मॉडल बताना है। आगे हम बढ़ेंगे, परावैद्युत पदार्थ क्या होते हैं, किसी माध्यम में वैद्युत विद्युत धारणशीलता तथा सापेक्ष विद्युतशीलता को परिभाषित कीजिए तथा इन दोनों के बीच संबंध ज्ञात कीजिए। अगला क्वेश्चन है इसी में, अगर आप पहला वाला क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं तो आप ये वाला कर सकते हैं, इसमें एक न्यूमेरिकल भी दिया हुआ है। किसी चालक में इलेक्ट्रॉन के अपवाह वेग तथा विद्युत धारा के संबंध स्थापित कीजिए। किसी चालक तार की लंबाई तीन मीटर है तथा इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन घनत्व आठ दशमलव पाँच गुणे दस की घात अट्ठाईस मीटर है। तार के एक सिरे से दूसरे सिरे तक अपवाह वेग करने में इलेक्ट्रॉन को कितना इलेक्ट्रॉन कितना समय लेगा? तार के अनुप्रस्थ काट दो दशमलव जीरो गुणे दस घात माइनस छः मीटर स्क्वायर तथा इसमें प्रवाहित धारा तीन एम्पियर है। यानी कि आपको लगभग इसमें सभी चीज़ें दी गई हैं। इलेक्ट्रॉन का ना तो मीटर माइनस थ्री ऊपर लिखा गया है तो इसका मतलब होता है स्लैश, ठीक है, स्लैश इसका मतलब होता है प्रति मीटर क्यूब होगा इसका मतलब। अगला क्वेश्चन हमारा है सातवां क्वेश्चन, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाले बल के परिमाण एवं दिशा की विवेचना कीजिए। यदि आवेश चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में गतिमान हो तब बल का परिमाण क्या होगा? गतिमान आवेश पर चुंबकीय क्षेत्र द्वारा कृत कार्य पर टिप्पणी कीजिए। या फिर आप इसको नहीं कर पा रहे हैं, आप नीचे वाला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। विद्युत चुंबकीय प्रेरण से क्या अभिप्राय है? फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी नियमों को समझाइए। एक वृत्ताकार कुंडली की त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है तथा प्रतिरोध 2 ओम है तथा इसमें फेरों की संख्या 500 है। कुंडली का तल दो तीन गुणे दस घात दस घाते माइनस पाँच टेस्ला के चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है। अपने लंबवत अक्ष के परितः कुंडली जीरो दशमलव दो पाँच सेकंड में 180 डिग्री घूम जाती है। कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल भी ज्ञात प्रेरित विभव विभव तथा धारा भी ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन बहुत बड़ा है, अगर आप इसको सॉल्व कर पा रहे हैं पहला वाला क्वेश्चन आपके लिए बहुत बेहतर होगा। आगे हम बढ़ेंगे, हमारा आठवां क्वेश्चन है, टोटल नौ क्वेश्चन होंगे इसमें। एकल झिर्री के प्रकाश से एकल झिर्री से प्रकाश के विवर्तन प्रतिरूप को बनाइए तथा केंद्रीय उच्चिष्ट की चौड़ाई का सूत्र लिखिए। पहला क्वेश्चन है पाँच नंबर में, इसी में दूसरा क्वेश्चन है केंद्रीय उच्चिष्ट को प्रभावित करने वाले कारकों का उल्लेख कीजिए, विवर्तन कोण का अधिकतम संभाव्य मान क्या हो सकता है ये आपको बताना है। अगला इसी में क्वेश्चन है अथवा में, अगर आप इसको नहीं कर पा रहे हैं तो आप इसको कीजिएगा। ये दूसरा वाला क्वेश्चन क्या है, हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत लिखिए, इसके आधार पर प्रकाश के अपवर्तन के नियमों का प्रतिपादन कीजिए। फिर हमारा नौवां क्वेश्चन आता है, डी ब्रॉगली तरंग तरंगें क्या हैं, इनके प्रमुख गुण का उल्लेख कीजिए। अल्फा कण प्रोटॉन तथा इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा समान है, किस कण से संबद्ध डी ब्रॉगली तरंग अधिकतम हो, होगी और क्यों होगी, ठीक है, आपको ये बताना है। इसी में आपको अथवा करके मिल जाता है नौवें क्वेश्चन में ही। अगर आप डी ब्रॉगली तरंग आपने नहीं पढ़ी है तो आप कर सकते हैं पीएन संधि के अवक्षय परत तथा विभव प्राचीर पर अग्र एवं पश्च अभिनत के प्रभाव की व्याख्या कीजिए। संधि डायोड का प्रयोग कर पूर्ण तरंग दृष्टिकारी का परिपथ आरेख तथा निवेशी एवं निर्गत धारा चित्रांकन कीजिए, ठीक है। ये आपके नौ क्वेश्चन थे। इसमें आपको पीछे कुछ सूत्र दिए गए हैं, जैसे कि एच का मान, प्लांक नियतांक, इलेक्ट्रॉन परावेश, यानी जो बेसिक चीज़ें होती हैं वो आपको पीछे दी गई हैं, यहाँ से आप उनकी वैल्यूज़ को देख सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, हम मिलेंगे ऐसे ही किसी और पेपर के साथ। जय हिंद।